हाय फ्रेंड्स, मैं रेखा Rekha kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिना ब्रेड के sandwich और बहुत ही टेस्टी और चटपटा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल लेंगे, उसमें ऐड करेंगे एक कटोरी सूजी, साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी दही, अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी पानी। अगर आपके पास फ्रेश दही नहीं है, खट्टा है तो आधा कटोरी यूज़ करें। अच्छे से मिलाने के बाद फिर इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक। बैटर ज़्यादा ना गाढ़ा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला। अब इसे ढककर कवर करके हम 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और स्टफिंग के लिए लिए हैं मैंने तीन उबले हुए आलू और इसे अच्छे से हम मैश कर लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे एक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स और ये मैंने लिया है सूखा नारियल, उसका छिलका उतार के कद्दूकस करके फिर मैंने इसमें ऐड किया टू टेबल स्पून। अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा पनीर लिया है, वो थोड़ा सा मैश करके फिर ऐड किया है। और अब इसमें ऐड करेंगे काजू और किशमिश। ड्राई फ्रूट्स आप ऐड करना नहीं चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं। टेस्ट के लिए इसमें नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून या स्वाद के अनुसार। फिर इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया powder, half teaspoon kitchen king masala और खटास के लिए इसमें हाफ टी स्पून मैंने अमचूर पाउडर ऐड किया है। और थोड़ा सा धनिया बारीक कटा हुआ डाल देंगे। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप एक नींबू का रस इसमें ऐड कर दें और उबली हुई मटर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग भी बनकर तैयार है, इसको साइड में रख देंगे और 10 मिनट हो चुके हैं बैटर को रखे हुए, एक बार चेक कर लेंगे। बैटर एकदम परफेक्ट है, इसमें पानी गिरने की ज़रूरत नहीं है। अब क्या करेंगे, इसे दो अलग-अलग बर्तन में कर लेंगे और एक हम बर्तन ले लेंगे, कोई भी मोल्ड ले लें, उसको ग्रीस कर लें ऑयल से और स्टीम के लिए एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे ताकि हम सूजी को पका सकें। और बैटर को मैंने दो भाग में कर लिया है। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून इनो। डालने के बाद इसे ज़्यादा नहीं हमें फेंटना है, हल्के हाथों से इसको एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इनो एक्टिव हो जाए और ग्रीस के हुए मोल्ड में इस बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको हम पका लेंगे। पानी भी गर्म हो चुका है। अब बैटर को इसके अंदर रख देंगे सावधानी से और ढक कर इसको पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे या फिर जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए। टोटल सात मिनट हो चुके हैं, मैंने गैस को कर दिया है बंद। एक बार चेक कर लेंगे, मैंने एक बार और चेक कर लिया था बीच में। नाइफ़ लेंगे और इस तरीके से इसके अंदर डालकर देखें, अगर सूखा निकल रहा है तो एकदम पक चुका है। अब जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार की थी इसको इस तरीके से इसके ऊपर रख देंगे, चारों तरफ अच्छे से स्पून से फैला देंगे। अब जो हमने बाकी बैटर बचाया था आधा, उसमें हाफ टी स्पून इनो मिलाकर जैसे हमने पहला स्टेप किया था सेम वैसे ही करके और इसके ऊपर डाल देंगे। गैस को ऑन कर देंगे और इसको ढक के पकाएंगे 10 मिनट के लिए या फिर अच्छे से पकना जाए तब तक पका लें।
दस मिनट के बाद और इसको एक बार चेक कर लेंगे। ये अच्छे से पक चुका है, ये आप देख सकते हैं ऊपर से एकदम ड्राई हो गया है। एक बार नाइफ से चेक कर लेंगे। ये देखिए, बस अब गैस को बंद कर देंगे और बिल्कुल ठंडा हो जाने के बाद इसको मोल्ड में से निकाल लेंगे और इसको हम नाइफ से काट लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, मगर मैं इसको थोड़ा सा सेक लूँगी ताकि इसमें और टेस्ट बढ़िया आ जाए। इस तरीके से हम जैसे sandwich होते हैं ऐसे काट के तैयार कर लेंगे। इसमें जो मैंने अच्छा टेस्ट देने के लिए काजू, किशमिश और नारियल का इस्तेमाल किया है, अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप डालते हैं किशमिश, काजू और नारियल तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखें। और ये मैंने सारे पीसेस काट लिए हैं और अब इसको मैं क्या करूँगी, अच्छे से सेक लूँगी जब तक ये क्रिस्प ना हो जाए। अगर आप इसे ऐसे ही खाना चाहते हैं तो ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे हरे धनिये की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर टोमेटो केचप के साथ, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं इसे थोड़ा सा सेक लेती हूँ। तो मैं एक पैन ले लूँगी, गैस को कर लेंगे ऑन और इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच ऑयल। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होगा इसके अंदर। थोड़े से ऑयल में बहुत अच्छा सिक जाता है ये। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून राई। जब राई अच्छे से तड़क जाए फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून सफ़ेद तिल। उससे इसके अंदर टेस्ट बहुत अच्छा आता है राई का, तिल का। तिल भी डाल देंगे इसके अंदर वन टीस्पून और कुछ करी लीव्स ऐड करेंगे और थोड़ा सा इन सबको भून लेंगे। फिर इसमें ना थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे इस तरीके से और जो हमने sandwich काटे थे वो इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे। अगर आपको अच्छा कलर चाहिए तो आप क्या करें, थोड़ा सा इसी वक्त ना आप थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इसके अंदर डाल दें, दो तीन पिंच बस, और बहुत ही अच्छा कलर आता है रेड। और सारे मैंने इस तरीके से रख लिया और जब तक ये अच्छे से नहीं सिक जाएंगे तब तक इसे हम धीमी आंच पर सेक लेंगे। जब एक तरफ से सिक जाए तो इसको पलट दें और आप देख सकते हैं ना कितना बढ़िया लग रहा है ये, देख के खाने का मन कर रहा है ना। अगर आपको पता चलता है कि आपके घर मेहमान आ रहे हैं तो आप इस तैयारी को पहले ही करके रख सकते हैं, सब चीज़ बना कर रख लें। जब वो आते हैं ना तो आप उन्हें इस तरीके से सेक के दे दें, वाकई में देखने में तो बढ़िया लगेगा ही और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इन्जॉय करें। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।